Welcome to my channel Mrs LKS Kitchen. आज हम CHEESY VEG SANDWICH बनाने वाले हैं, तो आइए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पर चार ब्रेड ले लिए हैं। तो मैंने यहाँ पर वाइट ब्रेड का यूज़ किया है, आप चाहें तो ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हैं। सबसे पहले हम ब्रेड पे डालेंगे वाइट वाली मेयोनीज़ और इसको बढ़िया से ब्रेड के ऊपर फैला देंगे। देखिए, बाकी के दो ब्रेड पे भी हम मेयोनीज़ लगा लेते हैं। इसको भी हम ब्रेड के ऊपर बढ़िया से फैला देते हैं। थोड़ा सा चाट मसाला डाल देंगे। अब इसके ऊपर हम रखेंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ प्याज, बारीक कटी हुई शिमला मिर्च डाल देंगे। अगर आपके पास रेड और येलो शिमला मिर्च है तो आप वो भी डाल सकते हैं। अब हम इसके ऊपर रखेंगे बारीक कटा हुआ टमाटर। टमाटर के बीज मैंने निकाल दिए थे और इनको बारीक काट लिया था। अब मेरे पास पनीर था, इसलिए मैंने यहाँ पे पनीर को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। पनीर को भी हम इसके ऊपर रख देते हैं। थोड़ा सा नमक डाल देंगे, थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर डालेंगे, थोड़े से चिली फ्लेक्स डाल देंगे, ऑरिगानो पाउडर डाल देंगे। अब ये जो दो ब्रेड है इनके ऊपर हम थोड़ी सी पिज़्ज़ा सॉस लगाएंगे और यहाँ पर मैंने तंदूरी वाली मेयोनीज़ लिया है, इसको भी हम इसके ऊपर थोड़ा सा डाल के इसको स्प्रेड कर देंगे ब्रेड के ऊपर। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है ये वाली सैंडविच, आप एक बार ज़रूर बना कर देखिए। अब इस पर हम थोड़ी सी टमाटो केचप डाल देंगे। अब मैंने यहाँ पे स्वीट कॉर्न लिए हैं जिन्हें मैंने बॉईल कर लिया था, इनको भी हम इनके ऊपर डाल देंगे। अब दूसरी वाली ब्रेड को हम इस पे रख देंगे ऊपर से। आज मैं ये सैंडविच तवे पर बनाने वाली हूँ, तो गैस पे मैंने तवा रख दिया है और इसको हल्का सा घी से चिकना कर दिया है। अब ब्रेड को हम इस पे लो फ्लेम पे एक से दो मिनट के लिए सिकने देंगे। ब्रेड को हम यहाँ पर एक साइड से ही सेकेंगे, दूसरी साइड से अभी नहीं सेकेंगे। प्लेट में निकाल लेते हैं इसको। अब जो साइड सेक चुकी है उसको हम इस तरीके से पलट कर ऊपर कर लेंगे।
थोड़ी सी टमाटो केचप डाल रही हूँ मैं यहाँ पे। ब्रेड के ऊपर अच्छे से फैला देंगे इसको और थोड़ी सी पिज़्ज़ा सॉस डालेंगे यहाँ पर। अब मैं यहाँ पर डाल रही हूँ मोज़रेला cheese. थोड़ा सा प्याज डाल देंगे, थोड़ा से टमाटर डाल देंगे इसके ऊपर और थोड़ी सी शिमला मिर्च भी डाल देंगे। देखिए कितनी सुंदर लग रही है ये देखने में। ऑरिगेनो पाउडर डालेंगे थोड़ा सा थोड़ा सा चाट मसाला डाल देंगे और थोड़े से चिली फ्लेक्स भी डाल देंगे। अब तवे पे थोड़ा सा घी लगा के इसको चिकना करेंगे और इसको हम ब्रेड को उठा के तवे पर रख देंगे। ढक के इसको एक से दो मिनट के लिए लो फ्लेम पे सिकने देंगे। तो ये सिक चुकी है, इसको हम निकाल लेते हैं। देखिए कितनी बढ़िया हमारी Sandwich बन के तैयार हुई है, देख सकते हैं आप। अब इसको अगर आपको ऐसे ही रखना है तो ऐसे ही रखिए, अगर आपको बीच में से काटना है तो आप काट लीजिए। देखिए अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें।